दोस्तों, अगर आपके फ़ोन की battery बहुत ही जल्द उतर जा रही है, आप अपने फ़ोन को सुबह में चार्ज करते हैं और शाम होने से पहले आपकी फ़ोन की battery ख़त्म हो जा रही है, तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर एक Setting को कर लेना है। आप अपने फ़ोन में एक display Setting नाम की एक Setting होती है जिसके अंदर में बहुत सारी ऐसी Setting होती है जिसको आप लोग नहीं करके रखते हैं, जिसकी वजह से आपकी फ़ोन की battery बहुत ही जल्दबाजी में समाप्त होती है। देखिए दोस्तों, हमारे फ़ोन में सबसे ज़्यादा battery डिस्प्ले पर ही ख़त्म होती है, क्योंकि हम बार-बार अपने फ़ोन को ऑन करते हैं, ऑफ करते हैं, बार-बार डिस्प्ले हमारा जलता है, बंद होता है और डिस्प्ले के कारण हमारी फ़ोन की battery, हमारे फ़ोन की battery बहुत ज़्यादा ख़त्म होती है। तो आज हम आपको इस video में डिस्प्ले की Setting की कुछ हिडन Setting बताएंगे जिसे आपने अपने फ़ोन में नहीं किया है तो कर लीजिए। तो दोस्तों, वह कौन सी Setting है, कैसे करनी है, यह सब कुछ इस video में बताया हूं, तो video को लास्ट तक देखिए।
दोस्तों, video शुरू करने से पहले हमें आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि video को लाइक नहीं किया है तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी के बटन पर दबा के ऑल के ऊपर में क्लिक कर दीजिए, ताकि हम जो भी video बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
देखिए दोस्तों, आप लोगों को करना क्या है, आपके फ़ोन में जो Setting है उस Setting पे जाना है। उस Setting पे जाने के बाद में इस तरीके से बढ़ेंगे, आप लोगों को डिस्प्ले नाम की एक Setting दिखेगी। इस display Setting पर आपको क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, पहली Setting क्या है। पहली Setting यही है दोस्तों कि सबसे पहले जैसे डिस्प्ले पे आइएगा तो यहाँ पर दोस्तों आपका फ़ोन लाइट मोड में होगा, तो आपको अपने फ़ोन को सबसे पहले तो डार्क मोड में कर देना है। देखिए दोस्तों, डार्क मोड में करते ही आपकी फ़ोन की battery 30% यहाँ बचना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि आपका फ़ोन लाइट मोड में होता है और आपका फ़ोन जब लाइट मोड में होता है तो battery भी उतनी तेज़ी से ख़त्म होती है। यह डार्क मोड करने से आपका फ़ोन की battery पूरा नहीं बचेगा। अभी भी यहाँ पर और भी Setting है जिसको आप सीख कर जाइए। यहाँ पर डार्क मोड करने के बाद में अब आप लोगों को यहाँ पे दूसरी Setting करनी है। दूसरी Setting यहीं पर वो दिया हुआ है शेड्यूल डार्क मोड, इसके ऊपर में क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इस बटन को ऑन करना है। जब इस बटन को ऑन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे दो ऑप्शन है, एक है सनसेट टू सनराइज का। इसके ऊपर में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जिस तरीके से सूर्य जब जब अपना मान लीजिए सुबह होगा उस टाइप का आपका डिस्प्ले होगा, रात होगा तो उसका डिस्प्ले अपने हिसाब से सनसेट सनराइज होगा। तो ठीक है, इसको आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ जब कस्टम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए टर्न ऑन और टर्न ऑफ का ऑप्शन है। आप चाहते हो कि सुबह 7 बजे हमारे फ़ोन का जो डिस्प्ले है यहाँ पर देखिए टर्न ऑफ यानी 7 बजे ऑफ हो जाए और टर्न ऑन यानी कि 7 बजे ऑन हो जाए। आप चाहते हो कि शाम को 7 बजे ऑटोमेटिक हमारा फ़ोन डार्क मोड हो जाए और सुबह 7 बजे ऑफ हो जाए, तो उसके लिए यहाँ पर आप यहाँ पे टाइमिंग को सेट कर सकते हैं। आप 7 बजे चाहे तो 7 बजे कर सकते हैं, 8 बजे चाहे तो 8 बजे कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि जैसे ही रात होगा तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिक डार्क मोड में हो जाएगा और आप रात को ही ज़्यादातर अपना फ़ोन को यूज करते हैं तो आपकी फ़ोन की battery अच्छा बचेगी। तो आप अपने हिसाब से टाइमिंग को यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे कि ब्राइटनेस लेवल की एक Setting है, इसके ऊपर में क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक ब्राइटनेस की जो Setting है बहुत से फ़ोन में बंद होती है। यहाँ पर दो Setting है, सनलाइट मोड और ऑटोमेटिक ब्राइटनेस। तो मैं यहाँ यही कहूँगा कि ऑटोमेटिक ब्राइटनेस को ही सेट रखिएगा, या ऑटोमेटिक आपके हिसाब से जितनी ब्राइटनेस की ज़रूरत होगी उतना ही आपको सेट कर कर देगा। उसके बाद में इधर नीचे की ओर बढ़ेंगे, यहाँ पे आपको देखिए रिफ्रेश रेट की एक Setting है, इसके ऊपर में क्लिक करना है। जब इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिफ्रेश रेट की जो Setting है बहुत से फ़ोन में एच एक सौ बीस एच जेड पर सेट होता है। देखिए दोस्तों रिफ्रेश रेट की Setting अगर एक सौ बीस एच जेड पर सेट होगा तो उतनी ही तेज़ी से आपके फ़ोन की डिस्प्ले वर्क करेगी और आपकी फ़ोन की battery बहुत तेज़ी से समाप्त होगी। आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड साठ एच जेड पर सेट कर देना है। इसको सेट करने से आपकी जो फ़ोन की battery अच्छा चलेगी। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो कि standard refresh rate saves battery, यानी इस Setting पर करने से आपकी battery सेव होगी और अच्छा चलेगी। तो इसको आप यहाँ पर साठ एच जेड पर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से नीचे और ओर बढ़ेंगे, आप लोगों को यहाँ पर एक Setting और देखने को मिलेगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को एक Setting और करनी है। एक Setting करने के लिए इस तरीके से बैक होना है और आप लोगों को इधर की ओर बढ़ेंगे, आपके फ़ोन में एक Setting होगी जिसकी नाम होगी दोस्तों battery. इस तरीके से स्वाइप करेंगे, battery Setting होगी, battery पर क्लिक कीजिएगा, इस तरीके का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर Setting होगा, Setting पर क्लिक कीजिएगा। आपके फ़ोन में बैटरी ड्रेन नोटिफिकेशन की एक Setting होगी, अगर यह बंद होगी तो इसको आपको ऑन कर देना है। यहाँ पर देखिए पढ़ा लिखा हुआ है कि receive notification when battery begin drain fast, यानी कि आपके फ़ोन में देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं। कोई भी एप्लीकेशन अगर आप प्ले स्टोर से या गूगल से डाउनलोड करते हैं और वह एप्लीकेशन आपके फ़ोन की जो battery है बहुत तेज़ी से अगर ड्रेन करने लगती है, यह बटन ऑन होगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा जिसमें यह बता दिया जाएगा कि आपके यह फ़ोन की battery सबसे ज़्यादा ड्रेन कर रही है, आपके फ़ोन की battery को ड्रेन कर रही है। आप तुरंत ही उस एप्लीकेशन को डिलीट कर दीजिएगा और आपके फ़ोन की battery अच्छा चलने लगेगी। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन की battery को Display Setting से बचा सकते हैं और जो भी फ़ोन की battery आपका एप्लीकेशन ड्रेन करती है उससे भी बचा सकते हैं। तो इन Setting को कर कर देखिए, आपके फ़ोन की battery पहले से अच्छा चलेगी। इस video में यही बता रहा था। Video helpfull लगी तो video को लाइक कर कर जाइएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।